हेलो स्टूडेंट्स तो हम ज्ञान सागर का सातवां पाठ स्कूल की छुट्टियाँ हम पूरा कर चुके थे और आज हमने प्रश्न उत्तर करने हैं। तो चलिए शुरू करें अभ्यास, कार्य अभ्यास, प्रश्न अभ्यास। और पहला प्रश्न है, स्वामीनाथन के मित्रों के नाम लिखिए। तो अब तो मित्रों के नाम तो याद हो ही गए होंगे, ये आसान है। तो स्वामीनाथन के मित्रों के नाम क्या थे? तो स्वामीनाथन के मित्रों के नाम हैं मटर, मणि, राजम और शंकर। तो ये पहले प्रश्न का उत्तर, मटर, मणि, राजम और शंकर। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, स्वामीनाथन को पिताजी की कौन सी बात ठीक लगी और क्यों? तो देखिए पिताजी ने उसको क्या कहा था? तो स्वामीनाथन को पिताजी की यह बात ठीक लगी कि यदि वह फेल हो गया तो उसके सहपाठी मटर, मणि, राजम और शंकर उसे छोड़कर दूसरी फार्म ए में चले जाएँगे और उससे नीचे के पांचवी के लड़के उसके सहपाठी बन जाएँगे। क्योंकि परीक्षा को केवल दो ही सप्ताह बचे थे और स्वामीनाथन परीक्षा की ठीक से तैयारी नहीं कर रहा था, इसलिए पिताजी ने कहा था ना, डराने वाली बात कही थी उसको। ये दूसरे प्रश्न का उत्तर, इसे आप ठीक ठीक सही ढंग से अपनी नोटबुक में करेंगे। चलिए तीसरा प्रश्न, स्वामीनाथन को अंतिम दिन परीक्षा भवन से बाहर आते हुए कैसा लग रहा था? तो देखिए वो तो सबसे पहले आ गया था ना परीक्षा भवन से, तो तीसरे का उत्तर क्या हो जाएगा? स्वामीनाथन को अंतिम दिन परीक्षा भवन से सबसे पहले बाहर आते हुए अटपटा सा लग रहा था। उसे लगा कि दूसरे लड़के भी उसकी तरह जल्दी और सही सही उत्तर क्यों नहीं दे पा रहे। वो सबसे पहले ही बाहर आ गया था तो उसे बहुत अजीब भी लग रहा था क्योंकि कोई भी बच्चा अभी तक बाहर नहीं निकला था।
चलिए चौथा प्रश्न, स्वामीनाथन ने छठे प्रश्न के उत्तर के बारे में क्या झूठ कहा और क्यों? तो देखिए उसने क्या क्या झूठ कहा था। पहले तो उसने स्वामीनाथन ने छठे प्रश्न के उत्तर में के बारे में अपने सहपाठियों से पूछा तो किसी ने कहा एक पृष्ठ, किसी ने कहा तीन चौथाई पृष्ठ और किसी ने आधे से कुछ ज़्यादा पृष्ठ का उत्तर लिखा था। स्वामीनाथन ने सबके उत्तर सुनकर यह झूठ कहा कि उसने भी इस प्रश्न का उत्तर लगभग आधा पृष्ठ लिखा था, लिखा है, जबकि उसने केवल एक पंक्ति में यह उत्तर दिया था। यह है चौथे प्रश्न का उत्तर। अगला है पांचवा प्रश्न, हेडमास्टर ने बच्चों को छुट्टियाँ किस प्रकार बिताने की सलाह दी? तो हेडमास्टर ने बच्चों को छुट्टियाँ इस प्रकार बिताने की सलाह दी कि बच्चे अपना समय नष्ट नहीं करेंगे और कहानियों की किताबें पढ़ते रहेंगे तथा अगली क्लास की किताबों पर नज़र डालते रहेंगे, क्योंकि वे आशा करते हैं कि सब अगली क्लास में जाएँगे। तो ये है आपके पाँचवें प्रश्न का उत्तर। तो आशा है आप भी छुट्टियों में समय बर्बाद नहीं करेंगे, समय पर पढ़ते रहेंगे और अपना कार्य भी पूरा करते रहेंगे। तो ये प्रश्न उत्तर आपने अपनी नोटबुक में अच्छे से करने हैं, सुंदर हैंडराइटिंग में करने हैं। चलिए प्रश्न छः देखते हैं। नीचे दिए गए कथन किसने कहे, किससे कहे? तो कथन है, स्वामी तुम अभी सोए नहीं। तो देखो ये किसने कहा था? पिताजी ने स्वामीनाथन से। किसने कहा? पिताजी ने स्वामीनाथन से। ये आपने बुक में ही करने हैं, पेंसिल से कीजिएगा। तुमने आखिरी सवाल के जवाब में क्या लिखा? ये किसने पूछा था? स्वामीनाथन ने सहपाठी से।
स्वामीनाथन ने सहपाठी से। हाँ भाई, तुम लोगों को पेपर कैसा लगा? स्वामीनाथन ने राजम और शंकर से। स्वामीनाथन ने राजम और शंकर से। ठीक है, तो स्पेलिंग गलत ना हो, सही ढंग से देखकर लिखिएगा। प्रश्न सात, उचित उत्तर पर सही का निशान लगाइए। ये सब आपने किताब में ही करने हैं, नोटबुक में नहीं, केवल प्रश्न उत्तर नोटबुक में करने हैं। स्वामीनाथन की परीक्षाओं को लेकर कौन परेशान था? देखिए, दादी, पिता, स्वामीनाथन या हेडमास्टर? कौन परेशान था? पिताजी। तभी तो डराने वाली बात कही थी ना उन्होंने। तो स्वामीनाथन ने दशमलव के सवालों को करने में कितना समय लगाया? कितना समय लगाया था? चार घंटे, एक घंटा, ढाई घंटे या आधा घंटा? सही उत्तर होगा आधा घंटा। आधा घंटा। कौन सी भाषा का पेपर पाँच बजे तक चलने वाला था? हिंदी, तमिल, संस्कृत या मलयालम? तो तमिल का पेपर पाँच बजे तक चलने वाला था। चलिए नेक्स्ट है बातचीत के लिए। तो स्वामीनाथन को ऐसा क्यों लगा कि पिताजी का मिजाज खराब होता जा रहा है? तो देखिए, स्वामीनाथन को इसलिए लगा क्योंकि पिताजी बात बात पर उसको डांट रहे थे। कभी वो जब माँ के पीछे या दादी से बात करता हुआ नज़र आता तो पिताजी उसको डांटते, तो उसे लगा कि लगता है पिताजी का मिजाज ख़राब होता जा रहा है क्योंकि परीक्षाओं के दिन नज़दीक थे और स्वामीनाथन ठीक से परीक्षाओं की तैयारी नहीं कर रहा है और बात बात पर पिताजी उसे डांट रहे थे कि जब छुट्टियां हो जाएं तो अपनी मन मर्ज़ी कर लेना, अभी तुम पढ़ो, दादी इंतज़ार कर सकती है लेकिन परीक्षाएं इंतज़ार नहीं करेंगी। तो आपके पिताजी का मिजाज ख़राब है, किन किन कारणों से आप पता लगाते हैं? तो देखिए, पिताजी का मिजाज ख़राब है तो आप आप ही बता सकते हैं कैसे पता लगाते हैं। कई बार पिताजी गुस्से से देखते हैं, है ना, तो हमें लग जाता है पिताजी का मिजाज ख़राब है, या फिर खूब ज़ोर से गुस्सा करेंगे या आते ही कहने लगेंगे ये चीज़ यहाँ क्यों रखी है, वहाँ क्यों रखी है, ये वहाँ क्यों नहीं ठीक से रखी जाती। तो लगता है कि पिताजी का मिजाज कुछ ख़राब है, तो चुप रहना ही बेहतर है, है ना। तब तो बात भी नहीं कहते हम पिताजी से, ठीक है।
आपके साथ ऐसा कब कब होता है, बताइए। थकान होना, गला सूखना, चिढ़ जाना, अटपटा लगना। तो कब कब होता है देखिए, कब थक जाते हैं पढ़ते हुए तो बहुत जल्दी थकते हैं बच्चे, बातें करते हुए नहीं थकते हैं, है ना। और ज़रा सा पढ़ने को कहो, ज़ोर ज़ोर से पढ़ने के लिए कहेंगे तो उनका गला भी सूखने लग जाता है ना। वैसे खेलते हुए भी गला सूखता है ना, डर लगता है तो भी गला सूखता है। चिढ़ जाना, तो कई बार हम छोटी छोटी बातों को लेकर चिढ़ जाते हैं, ठीक है। और अटपटा कब लगता है है ना, जब सारे कुछ और कर रहे हैं और हमने गलती से कुछ और कर दिया तो कई बार अटपटा सा लगता है कि ओह आज क्या हो गया हमसे, ठीक है। तो चलिए ये तो आप बता सकते हैं अपना अपना। आप सब छुट्टियों में क्या करना पसंद करते हैं, कक्षा में इस पर बातचीत कीजिए। तो छुट्टियों में बच्चे क्या करना पसंद करते हैं? घूमना फिरना, कहीं जाना, है ना, मौज मस्ती करना, है ना, या छुट्टियों में नाना नानी दादा दादी के घर जाना, रिश्तेदारों के घर जाना, उनके बच्चों के साथ मस्ती मारना, या फिर कहीं दूर घूमने के लिए जाना, है ना। तो चलिए बाकी है भाषा की बात, जिसे हम कल करेंगे। आज केवल इतना ही। आप प्रश्न उत्तर और बाकी जो प्रश्न हमने साझा किए हैं, जो किताब में करने के, उनको किताब में करेंगे। बाकी प्रश्न उत्तर अपनी अपनी नोटबुक में आप करेंगे। चलिए तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू. अगले वीडियो में फिर मिलेंगे।